नमस्कार। प्रस्तुत है उपन्यास शेखर एक जीवनी का दूसरा भाग। दरअसल उपन्यास की शुरुआत यहीं से है। पहले भाग में मैंने इसकी भूमिका पर बात की थी। चलिए शुरू करते हैं। फांसी, जिस जीवन को उत्पन्न करने में हमारे संसार की सारी शक्तियाँ, हमारे विकास, हमारे विज्ञान, हमारी सभ्यता द्वारा निर्मित सारी क्षमताएँ या औजार असमर्थ हैं, उसी जीवन को छीन लेने में, उसी का विनाश करने में ऐसी भोली हृदयहीनता-फाँसी। फाँसी क्यों? अपराधी को दंड देने के लिए। पर इससे क्या वह सुधर जाएगा? इससे क्या उसके अपराधों का मार्जन हो जाएगा? जो अमिट रेखा उसके हाथों खिंची है वह क्या उसके साथ मिट जाएगी? फांसी दूसरों को शिक्षा देने के लिए, पर यह कैसी शिक्षा है कि जीवन के प्रति आदर भाव सिखाने के लिए उसी की घोर हृदयहीन उपेक्षा का प्रदर्शन किया जाए। और इससे भी क्या कभी कोई सीखा है? मुझे तो फांसी की कल्पना सदा मुग्ध ही करती रही है। उसमें सांप की आंखों सा एक अत्यंत तुषारमय किंतु अमोघ सम्मोहन होता है। एक सम्मोहन, एक निमंत्रण, जो कि प्रतिहिंसा के इस यंत्र को भी कवितामय बना देता है, जो कि उस पर बलिदान होते हुए अभागे या अतिशय भाग्यशाली को जीवन की एक सिद्धि दे देता है और उसके असमय अवसान को भी संपूर्ण कर देता है। फांसी। यौवन के ज्वार में समुद्र शोषण, सूर्योदय पर रजनी के उलझे हुए और घनी छायाओं से भरे कुंतल, शारदीय नभ की छटा पर एक भीमकाय काला बरसाती बादल। इस विरोध में, इस अचानक खंडन में निहित अपूर्व भैरव कविता में ही इसको सिद्धि है। सिद्धि कैसी, काहे की? मेरी मृत्यु की क्या सिद्धि होगी, मेरे जीवन की क्या थी? यवनिका उठती है और गिर जाती है, पर्दे आते हैं और बदल जाते हैं, किंतु यवनिका का प्रत्येक आक्षेप, पर्दे का प्रत्येक परिवर्तन अपने अवसान में लीन होकर भी नाटक के प्रवाह में एक बूंद और डाल जाता है, एक बूंद जो स्वयं कुछ नहीं है, किंतु जिसके बिना उस प्रवाह में गति नहीं आ सकती, जिसके बिना उसका अस्तित्व नहीं हो सकता।
मैं अपने जीवन का प्रत्यावलोकन कर रहा हूँ, अपने अतीत जीवन को दोबारा जी रहा हूँ। मैं जो सदा आगे ही देखता रहा, अपनी जीवन यात्रा के अंतिम पड़ाव पर पहुंचकर पीछे देख रहा हूँ कि मैं कहाँ से चलकर किधर किधर भूल भटक कर कैसे कैसे विचित्र अनुभव प्राप्त करके यहाँ तक आया हूँ। और तब दिखता है कि मेरी भटकन में भी एक प्रेरणा थी जिसमें अंतिम विजय का अंकुर था। मेरे अनुभव वैचित्र में भी एक विशेष रस की भोगे उपभोगेक्षा थी जो मेरा निर्देश कर रही थी। और जीवन यात्रा के पथ में जो पहाड़, तराइयाँ, नदी नाले, झाड़ झंखाड़, आंधी पानी आए, उन सब में मेरे और केवल मेरे संबंध में एक ऐक्य था जिसका ध्येय था किसी विशेष काल में, विशेष परिस्थिति में, विशेष स्थान पर, विशेष साधनों और उपायों से मेरे जीवन का विशेष रूप से समापन, जिससे उसे अपनी सिद्धि, अपनी सफलता और अपनी संपूर्णता प्राप्त हो जाए। अब मैं अधूरा हूँ, पर मुझमें कुछ भी न्यूनता नहीं है। अपूर्ण हूँ, पर मेरी संपूर्णता के लिए कुछ भी जोड़ने को स्थान नहीं है, सिवाय इस प्रत्यावलोकन के। शायद जीवन पथ के अंतिम पड़ाव पर पाथेय ही यही है, क्योंकि मुझे इससे और इस मात्र से तृप्ति मिलती है। सबसे पहले तुम शशि, इसलिए नहीं कि तुम जीवन में सबसे पहले आई या कि तुम सबसे ताज़ी स्मृति हो, इसलिए कि मेरा होना अनिवार्य रूप से तुम्हारे होने को लेकर है। ठीक वैसे ही जैसे तलवार में धार का होना शान की पूर्व कल्पना करता है। तुम वह शान रही हो जिस पर मेरा जीवन बराबर चढ़ाया जाकर तेज होता रहा है, जिस पर मंज मंज कर मैं कुछ बना हूँ, जो संसार के आगे खड़ा होने में लज्जित नहीं है, लज्जित होने का कोई कारण नहीं जानता। तुम जीवित नहीं हो, मेरे शेखर के बनने में ही तुम टूट गई हो, शायद स्वयं शेखर के हाथों ही टूट गई हो। और मैं अपने मन में बार बार यही दोहरा कर कि शशि नहीं है, शशि मर गई है, शशि नहीं है, भी यह समझ नहीं पाता कि क्या हुआ, अपनी क्षति का कोई अनुमान नहीं लगा सकता, कोई अनुभव नहीं कर पाता। क्यों क्यों तेज तलवार कैसे यह जान पाए कि शान अब टूट गई है, जब तक कि वह स्वयं भोड़ी ना हो जाए या टूट ना जाए। और मैं अभी जीता हूँ, अभी जल रहा हूँ, अभी हूँ, पर तब मैं क्यों कहूँ कि तुम नहीं हो। जो शान तलवार को बनाती है वह तब तक कि तलवार नहीं टूटती। मुझे मरना है, फांसी पर झूल कर मरना है, पर अभी मैं जीता हूँ। मैं तुमसे मांगता हूँ कि मुझे आज्ञा दो, मैं तुम्हें याद करूँ। यहाँ तुम हो, जहाँ तुम हो वहाँ शायद शब्द को लाना पूजा को भ्रष्ट करने सा है। फिर भी मैं तुमसे मांगता हूँ, यह भी अधिकार मुझे दो। तुम मर गई हो, अत्यंत ना कुछ हो गई हो, यही मुझे अपने आप को समझाने दो और इसके लिए उसे सामने लाने दो जिसे मैं कुछ समझूं तुम्हारे सिवाय, तुम्हारे छायाएं, तुम्हारी छायाएं जिन्हें कभी मैं सच समझता था। नहीं, वह क्षण नहीं जिसमें कि मैं घबरा कर पूछा था, क्या होता है शशि? और तुमने भर्राई बेहोश होती हुई आवाज़ में कहा था, सुख शेखर, सुख। उस क्षण को क्षण ही भर से अधिक सामने आने देने की क्षमता मुझ में नहीं है। मुझे याद आता है, कभी ऐसा भी था कि हम सहज भाव से मिलते जुलते थे। स्नेह हम में था, मोह हम में था, लेकिन वह स्नेह नहीं जो कि विघ्नों के सहारे बहता है, वह मोह नहीं जो कि पीड़ा की नाव नींव पर ही अपना घर खड़ा करता है। जब मैं जेल से आकर पहले पहल तुम्हें मिला था, तब तुम्हें देखकर एक गहरा आघात मेरे मन पर हुआ था, लेकिन वह स्नेह नहीं जो कि विघ्नों से के सहारे बहता है, वह मोह नहीं जो कि पीड़ा की नींव पर ही अपना घर खड़ा करता है। जब मैं जेल से आकर पहले पहल तुम्हें मिला था, तब तुम्हें देखकर एक गहरा आघात मेरे मन पर हुआ था। तभी मैंने कहा था, बाहर आकर मेरा बहुत कुछ खो गया है। भीतर मैं तुम्हें अपने से एक ही दिखता था। अब लगता है कि मुझे तुम्हें दोबारा पहचानना है। और तब तुम रोई थी। तब तुमने सहसा कहा था, मेरा घर देखने ना चलोगे? क्योंकि तुम्हारी शादी हो चुकी थी, तुम्हारा घर था। मैंने तुम्हारे घर देखा, उन्हें भी देखा जिनके आधार पर वह घर अब तुम्हारा घर हुआ था। और मुझे लगा तुम संतुष्ट बैठी हो, तुम्हारे जीवन के चलने की एक पटरी निश्चित हो गई है और उस पटरी के इधर उधर कहीं कोई नहीं है। तब मेरा संकोच और भी दृढ़ हो गया कि मुझे दोबारा पहचानना है, तुम मेरी परिचित नहीं है।
मैंने कहा, शशि कुछ गाओ। अब मैं गाती वाती नहीं। क्यों, अब बहुत बुजुर्ग हो गई हो क्या? तुम हंसी और उस हंसी की ध्वनि के आश्रय ही मुझे एकदम वह क्षण प्राप्त हुआ जो जीवन में कभी-कभी आता है। बहुत ही स्पष्ट अचूक दृष्टि से मैंने देखा, मेघाच्छन्न आकाश, प्रकाशहीन सांध्यकाल, पवन अचंचल, चंचला भी अदृश्य और उड़ते उड़ते सहसा पंख टूट जाने से विवश गिरता हुआ अकेला ही अकेला एक पक्षी जो गिरता है और फिर अपनी उड़ान, अपना स्थान पा लेने के लिए छटपटा रहा है, छटपटा रहा है। मैंने एकदम से तुम्हें पहचान लिया। तब मुझसे नहीं हो सका कि मैं वहाँ बैठा रहूँ। मैं विदा मांग कर चल पड़ा। तुम द्वार तक छोड़ने आई। देख लिया मेरा घर? हाँ देख लिया, बहुत कुछ देख लिया, कहकर मैं जल्दी से बढ़ गया और तुम उस अपने घर की परिधि में घिरी खड़ी रही। इससे आगे अगली वीडियो में। धन्यवाद।